अमिशा भगत माराश्ट्रो से नमस्कार सूर्य की किर्णे वसुंदरा को स्पर्ष करने से पहले जिसकी सुभः वेदों के मंत्रों से और आर्यों के पवित्र ग्रंथों से होती थी जहां से समन्द विश्व को एक धागे में बानने वाली कुरुवें तो विश्वारियत या आर्यों की वानी चालो दिशाओं में गुंश्थी थी जहां से भगवान सी कुरुष्ण ने संपूर्ण विश्व को नैतिक ताका पाठ पड़ाया और बुद्धने शांती का संदेश यही यही तो है हमारी ये भारत भुमी और इसलिए तो कहते है कि दुरलभम भारत जन्मो अरे भारत तो छोड़ो पुरा विश्व अगर रखने वाले यहां के लोग यहां की मिट्टी और यहां की संस्कृती और मैं इसी भारत वर्ष की वेटी महाराष्ट राज्य का प्रतनिधित्व करते हुए आपके सामने विशे प्रस्तुत करना चाहूंगी देश भक्ति एवं राष्ट निर्मान अब दोस्तों यह देश देश भक्ति एक व्यक्ति और वतन के बीच के भावनाओं का समंध दर्शाती है यह देश भक्ति वतन के लिए मर मिटने का साहस निर्मान करती है वतन के उन्नति के लिए संघर्ष करना सिकाती है संघटीत होना सिकाती है किन्तु यह तो हो गई आम बाते असली देश भक्त धार्मीक, जातिवादी, संकुची सामुदायवादी या दंगल शाहिवादी कोई भी बादा हो तथा राश्टर के मान, सनमार और विकास हितु आने वाले हरेक बाधा को दूर करना और परिवार के सदस्य की हैसियत से नहीं किन्तु राश्टर के प्रथम नागरिक के तोर प अपने मुल सविधानिक कर्तव्यका निर्वाहन करना भी देश भक्ती है, ये देश भक्ती हमें सिखाती है हमारे सविधान को अबाधित रखने का प्रयास करना, क्योंकि विविद धर्मों के रंगों से सजे इस भारत देश में कुरान कहता है मुसल्मान बनो, भगवत गी जवान के लिए हमारे मन में होती है, जो तिरंगे पर आचाने पर हमारे मन में लगते, जो हमारे सर्वधर्म समभाव के संस्कृति को लेकर हमारे मन में होती है, जो हमारे बीच के भाईचारे को लेकर हमारे मन में होती है, जो उन महान पूरुशों, क्रांतिकारों और संतो के लिए हमारे मन में होती है अभी इसी देश भक्ति से अगर राश्ट निर्मान करना है तो जरूरी है सबका साथ और सबका विश्वास 2014 में सबका साथ और सबका विकाश की सुरुवात हुई थी किन्तो आज अगर देखा जाए NRC CA जैसे मामलों में हमें दिखाई देता है कि आज भी हमारे देश का एक समाचors ऐसा है जिसका देश के लोकतंत्र पर और सविधार पर विश्वास नहीं है यह विश्वास प्राप्त करना जरूरी है इसलिए बाद में सब का साथ सब का विकास सब के विश्वास के साथ जोड़ा गया दोस्तों अब जरूरी है हमें साथ अके संगटित होके कार्य करना क्योंकि जब जब हम असंगटित होए है तब तब हमें ह कदम्मी जब चलते हैं इस तरह तब दिल-दुश्मन के भी हिलते हैं दिल-धुश्मन के भी हिलते हैं दोस्तौ आज जरूरी है उन महानपुरुशों की संतों के विचारों पे चलने की श्री संत अन्यानेश्वर जी ने कहा था अंत्योदय मतलब अंत का उदय इसी अंत्योदय से प्रेणा लेते हुए गांधी जी ने निसावी सदी में फिर से अंत्योदय की शुरुवात की ही गांधी जी ने कहा कि गाओं की और चलो यूकि हमारे देश की शुरुवात और अंत यह गाव है और जब तक हमारे राष्ट्र के अंत के गाओ का अंत का व्यक्ति शिक्षित साक्षर एवं विकसित नहीं हो जाता त तब तक हमारा राष्ट निर्मान संभव नहीं है अब जरूरी है राष्ट निर्मान के लिए हमारे देश में मतदान साक्षर ता की दोस्तों कहा जाता है इस लोकत अंत्र भारत में देश की सरकार देश का विकास करती है किन्तु हमें ऐसा लगता है कि देश के सरकार से पह होeriaट तब जाके हमारा देश विकसीत होता है इसे साथ-साथ अगर अंतरश्ट्रय स्तर पर राष्ट्र का मुल्ल Itís्पना बढ अर्थिक मुल्नि कर बढ़ाने के लिए ढंतरश्ट्रaltres स्तर से पहले हमारे भारत में होने वाले आर्थिक समस्याओं को हल करना सबसे ज़्यादा जरूरी है फिर भष्टाशार के रूप से जो काला धनाता है उससे साथ-साथ नकली नोटाओं का छपना बन करना जरूरी है और हर एक नागरिक का कर्तव्य है कि वो अपना टैक्स का भुगदान वक्त पर करे और इसी के साथ-साथ अब जरूरी है हमारे स्त्रियों की इज़त दोस्तों आज हमारे देश में शारदा असरस्वती समझ कर स्त्रियों की मंदिरों में पूजा की जाती है तो उनकी इज़त नहीं की जाती एक तरफ मंदिरों में इस्त्रियों को पूजा जाता है तो दुसरी तरफ उनी के मासिक धर्मों के दिनों में उन्हें मंदिर में जाने से मनाई करके उनके अभिव्यक्ति स्वातंत्र को छीन लिया जाता है अब राश निर्मान तब संभव होगा जब हम स्त्रियों की सिर्फ पूजा नहीं बलकि उनका मान सनमान आदर करेंगे और यही देश भक्ति होगी अब देश भक्ति वही होगी जब हम एक गरिप को एक पैसे मांगने वाले गरिप को भिकारी न समझ के मजबूर समझे उसकी समस्या का हल निकाल के उसे काम करने के काबिल बनाएंगे और यही देश भक्ति होगी अब राश निर्मान अगर संभव करना है तो संगटित होना जरूरी है और इसका एक एहम पहलू है मैं आप हम युवा दोस्तों आज अगर देखा जाए तो एक तरफ 5G, 6G, Artificial Intelligence, Build Data यह सब बाया युवकों की संकलपना है किन्तो हमारा युवक अज हमारा युवक गाई, गोमांस, भालात का चार चोरी, डखेती इन सारी चीजों में अड़का हुआ है अब इस युवक को इससे बाहर आना जुरूरी है किन्तो दोस्तों हर सिक्के की जैसी दो बाजूए होती है वेसी हर परिस्तिती की भी होती है अगर एक तरफ हमारे युवक गलत चीजों में है तो दुसरी तरफ हमारे ही राश्र का अजिंग के नाम का लड़का अजस बूक नाम का सौफ़वेर निकालता है जपान ये सौफ़वेर करोड रुपे में लेने के लिए तयाह होता है लेकिन जपान को न देती हुए जब युवेर रैश्र के कंझे मन में होने वाली देश भक्तिय और उससे होने वाला राशु निर्मान हमारे सामने होता है अब कौन कहता है कि भारत राश्र निर्मान की और नहीं चल पड़ा आज A Shop में होने वाले इस युद्ध-जनिक परिस्थिति में एरान जब भारत से अन इन चोटी-चोटी समस्याओं का हम हल नहीं निकाल लेते अब इन चोटी-चोटी समस्याओं का हल निकालने किले सबका साथ होना जुरूरी है हमारे माननिय पंतप्रदार नरेंद्र मोजी जी ने कहा था सबका साथ सबका विकास में ही राष्ट की उन्नति है यह समझना जुर क्योंकि हमारे राष्ट्र में कई सरकारे आएंगी और जाएंगी किन्तु राष्ट्र वही रहेगा उसके नागरिक भी वही रहेंगे और इन सारे नागरिकों का बस एक ही दर्म होना चाहिए और वो है राष्ट्रधम स्व्यामी वेकानन जी के गुरू श्री कृष्ण परम हंस जी ने बहुत खूब कहा है उन्होंने कहा है कि जिस देश के लोग भूके सो रहे होते हैं उस देश की पढ़ी लिकी आवाम गद्डार है अब सबका साथ सबका विकास सिर्धार्मिक स्तर पर नहीं किन्तु हर एक च किता है अब इंचन छोटे-छोटे समस्याओं का हल निकालने के लिए सरकार को किसी अभियान या मिशन की शुरुवात करने की कोई जुरूरत नहीं है इसलिए हम सब सामान या नगरिकों को आगे आने की जुरूरत है अब बाद में स्वच्छता करने से अच्छा है कि पहल बाद में भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज उठाने से अच्छा है कि पहले ही भारत का हर एक नागरिक अपना कारिय पुरी सरलता सच्चाई और निष्ठा से किया जाए बाद में मैलाओं के लिए समाज में लड़ने से अच्छा है उनके नियाय के लिए लड़ने से उनकी इज़त उनका आदर करना सिखाया जाए बाद में ट्राफिक पोलिस को जुर्माने की तोर पर पैसे देने से अच्छा है कि उनी पैसों से एक हेलमेट खरीद कर ट्राफिक के नियमों का पालन किया जाए इसी देश भक्ति से अगर हम चलेंगे तब जाके हमारे राष स्टाचरों को नहीं रोग दिया जाता तब तक हमारा राष्ट का निर्मान नहीं होगा और जब यह सब हमारे राष्ट से निकल जाएगा तब शेक्सपियर के शब्दों में हिंदूस्तान एक ऐसे जगह होगी जहां मानव सुवर्ख समान आनंद में जीवन व्यतीत करेग दोस्तों कौन कहता है कि भारत ने कुछ नहीं किया अरे जिस देश के स्वतंद्र संग्राम की अमर गाता है संपूर्ण विश्व के इतिहास में सुवर्ण पन्नों में लिखी जाती है इसा भारत हमारा राष्ट है आज भारत ने जो हसिल किया है वो शायद किसी और राष् को धुनने तक भारत का राज महल से लेकर पूरे जग की सबसे बड़ी प्रतिमा यानि स्टैच्यों आफ यूनिटी तक अशिया का सबसे बड़ा सुरंग चेनने इसे लेके नैश्री तक से अशिया का सबसे बड़ा पूल बानने तक और इसी के साथ-साथ हमारे माननीय पं कि वास बन्ने बात